Good evening friends, LetsTax के YouTube channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, 27 अक्टूबर 2023 के दिन एमसीए ने एक नोटिफिकेशन इशू किया है कि सभी प्राइवेट कंपनी को अपने फिजिकल शेयर सर्टिफिकेट को डीमटेरियलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। तो कैसे होगा ये कन्वर्सन, किसके लिए मैंडेटरी नहीं है डीमटेरियलाइज करवाना, कब है डीमटेरियलाइजेशन की लास्ट डेट और अगर नहीं करवाते हैं तो क्या-क्या कंसिक्वेंसेस होंगे, जानेंगे पूरी डिटेल्स आज के इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, 27 अक्टूबर 2023 के दिन एमसीए ने अपने नोटिफिकेशन के द्वारा ये बताया है कि सभी private company except small companies and government companies को अपने फिजिकल शेयर्स को डीमटेरियलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। यानी कि small companies and government companies को छोड़कर बाकी सारी प्राइवेट कंपनियों के अपने फिजिकल शेयर को डीमटेरियलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। अब बात आती है कि स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन क्या है। तो अगर बात करें स्मॉल कंपनीज की, तो वो कंपनी जिनका पेड अप शेयर कैपिटल 4 करोड़ से ज्यादा का ना हो एंड साथ ही उनका एनुअल टर्नओवर 40 करोड़ से ज्यादा का ना हो। तो बात आती है कि अगर किसी प्राइवेट कंपनी का पेड अप कैपिटल 3 करोड़ है और उसका टर्नओवर 60 करोड़ का है, तो क्या ये स्मॉल कंपनी के डेफिनेशन में आएगी? तो इसका जवाब है नो, क्योंकि paid up capital and turnover दोनों ही क्राइटेरिया मैच होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये तो पता लग गया कि स्मॉल कंपनीज कौन सी होती है। तो इनको छोड़कर सभी प्राइवेट कंपनियों को 30 सितंबर 2024 से पहले अपने फिजिकल शेयर्स को डीमटेरियलाइज फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो 30 सितंबर 2024 के बाद आपको प्रोहिबिट या फिर रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाएगा कि आप कोई ऑफर नहीं दे पाएंगे इशू ऑफ सिक्योरिटीज को लेकर, ना ही आप बायबैक या फिर बोनस शेयर और राइट इशू कर पाएंगे। और साथ ही कंपनीज और उसके सारे ऑफिसर्स पर दस हजार रुपये तक का जुर्माना भी लिया जा सकता है। इंडिया में फिलहाल डीमटेरियलाइज करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन हैं, आइदर आप एनएसडीएल या फिर सीडीएसएल के थ्रू अपने फिजिकल शेयर्स को डीमटेरियलाइज फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। आशा करते हैं ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। Thank you for watching.